सो दोस्तों, आप लोग कैसे हो? आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे, साथ में बोर्ड परीक्षा के लिए काफ़ी अच्छी तरह से तैयारी कर रहे होंगे। सो दोस्तों, आज के इस क्लास में देखेंगे क्लास 12 geography यानी कि भूगोल के vvi objective प्रश्न जो कि आपके एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। सो दोस्तों, आप लोग भी चाहते कि आपका जो रिजल्ट हो काफ़ी बेहतर, काफ़ी अच्छा हो, तो वीडियो को स्किप मत करें, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहे, क्योंकि यह वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल होने वाला है, इससे लास्ट तक बने रहे। तो चलिए दोस्तों, बिना देर करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। जो भी छात्र इस वीडियो को देख रहे, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहे, कोशिश करें कि एक एक objective प्रश्न को अच्छी तरह से याद कर सके, क्योंकि इस वीडियो में जितने भी objective प्रश्न बोर्ड परीक्षा में पूछे गए प्रश्न हैं, तो सही प्रश्न को आप लोग अच्छी तरह से याद कर ले। तो चलिए दोस्तों, सारे प्रश्न को अच्छी तरह से देखते हैं। इससे पहले आप लोग चैनल पे नए हो, चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में एक बेल आइकन उसको भी दबाई के अलावा कर लीजिए, ताकि इसी तरह की वीडियो आपको मिलता रहे सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों, एक एक करके सारे प्रश्न को देखते हैं, तो आप लोग लास्ट तक बने रहे, कोशिश करें कि सही प्रश्न को याद कर सके। सो प्रश्न का आंसर आपसे को पहले से पता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप लोग आंसर कमेंट कीजिएगा। तो आपके स्क्रीन पर आपका पहला प्रश्न है, 2011 की जनगणना के अनुसार किस राज्य की जनसंख्या का घनत्व सबसे कम है? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है, 2011 की जनगणना के अनुसार किस राज्य की जनसंख्या का घनत्व सबसे कम है? नीचे चार ऑप्शन दिया है, इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन ए है, जो कि अरुणाचल प्रदेश। तो दोस्तों एक का राइट आंसर ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते हैं, दो नंबर प्रश्न कह रहा है कि 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार की जनसंख्या थी। सो दोस्तों आपसे एग्जाम में पूछ सकता है 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार की जनसंख्या थी, इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन ए है 10.41 करोड़। तो दोस्तों दो का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते तीन प्रश्न है, निम्नलिखित राज्यों में से किसकी जनसंख्या सर्वाधिक है? सो दोस्तों आपसे एग्जाम पूछ सकता है निम्नलिखित राज्यों में से किसकी जनसंख्या सर्वाधिक है? इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन ए है उत्तर प्रदेश की जनसंख्या सर्वाधिक है। तीन का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते चार प्रश्न है, हॉर्टिकल्चर संबंधित है। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है हॉर्टिकल्चर संबंधित है, किससे संबंधित है? इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन डी है फल एवं सब्जी से संबंधित है। तो चार का राइट आंसर ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते पांचवा प्रश्न है, शुष्क क्षेत्र में मृदा अपरदन का मुख्य कारण क्या है? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है शुष्क क्षेत्र में मृदा अपरदन का मुख्य कारण क्या है? इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन सी है वायु अपरदन। तो दोस्तों पांच का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते छह नंबर प्रश्न है, दक्षिण भारत में सिंचाई का मुख्य स्रोत कौन है? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है दक्षिण भारत में सिंचाई का मुख्य स्रोत कौन है? इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन ए है नहर। दोस्तों नहर क्या है? सिंचाई का मुख्य स्रोत है। तो छह का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते सातवां प्रश्न है, तारापुर नाभिकीय ऊर्जा केंद्र अवस्थित है। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है तारापुर नाभिकीय ऊर्जा केंद्र अवस्थित है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन बी है, महाराष्ट्र में अवस्थित है। तो सात का राइट आंसर ऑप्शन बी है। सो दोस्तों अभी तक इस वीडियो को शेयर नहीं किया तो वीडियो को शेयर कर दे ताकि और भी स्टूडेंट जुड़ सके, वो भी बोर्ड परीक्षा के लिए अच्छी तरह से तैयारी कर सके। इससे पहले का वीडियो आप लोग नहीं देखे तो आपके सामने आई बटन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके और वीडियो देख सकते हैं। तो अगले प्रश्न यहाँ पे देखते हैं, आठवां प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन पश्चिमी भारत की नदी बेसिन है? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है निम्नलिखित में कौन पश्चिमी भारत की नदी बेसिन है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन ए है, माही बेसिन। तो दोस्तों आठ का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते हैं, नौ नंबर प्रश्न है, सबसे महत्वपूर्ण जूट उत्पादक क्षेत्र है। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है सबसे महत्वपूर्ण जूट उत्पादक क्षेत्र है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन ए है, गंगा डेल्टा। तो दोस्तों नौ का राइट आंसर ऑप्शन ए है। सो दोस्तों अभी तक आप लोग टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो जाके जल्दी से जुड़ जाए, जिसका लिंक हम वीडियो के नीचे दे दिए है, या आपको टेलीग्राम चैनल पे जाना, आपको सर्च करना है Education by guptaji, वहाँ पे आ जाएगा और आप लोग आसानी से जुड़ सकते हैं। तो अगले प्रश्न यहाँ पे देखते हैं, दसवां प्रश्न है, बाबा बुदन पहाड़ी है। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है बाबा बुदन पहाड़ी कहाँ है? कर्नाटक में है, गोवा में है, झारखंड में है, उड़ीसा में है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन ए है, कर्नाटक में। तो दोस्तों आपको याद है कि बाबा बुदन पहाड़ी कहाँ है, तो कर्नाटक में है। तो दस का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते हैं, ग्यारहवां प्रश्न है, निम्नलिखित राज्यों में कौन गोंडवाना कोयला के लिए प्रसिद्ध है? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है निम्नलिखित राज्यों में कौन गोंडवाना कोयला के लिए प्रसिद्ध है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन बी है, त्रिपुरा है जो कि प्रसिद्ध है। तो ग्यारह का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं जो बारहवां प्रश्न करा है कि जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने का सबसे महत्वपूर्ण कारक है। सो दोस्तों आपसे एग्जाम पूछ सकता है जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाला सबसे इंपॉर्टेंट कारक है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन डी है, जलवायु। तो दोस्तों बारह का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते हैं, तेरहवां प्रश्न है, औद्योगिकरण से कौन सा प्रदूषण होता है? सो दोस्तों आपसे एग्जाम पूछ सकता है औद्योगिकरण से कौन सा प्रदूषण होता है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन डी है, इनमें से सभी। यस, तो ऑप्शन ए है जल प्रदूषण, ऑप्शन बी है वायु प्रदूषण, ऑप्शन सी है ध्वनि प्रदूषण, ये सभी प्रदूषण होता है। तेरह तो तेरह का जो राइट आंसर ऑप्शन डी है, इनमें से सभी। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते चौदह प्रश्न कराए कि हथकरघा उद्योग है। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है हथकरघा उद्योग कहाँ है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर है ऑप्शन जो कि बीस का राइट आंसर है कुटीर उद्योग। यस, तो हथकरघा उद्योग है तो कुटीर उद्योग है। तो चौदह का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते हैं पंद्रह प्रश्न है, नोआ मुंडी लौह अयस्क क्षेत्र है स्थित है, यह तो कहाँ स्थित है? नोआ मुंडी लौह अयस्क क्षेत्र स्थित है, कहाँ स्थित है? महाराष्ट्र में स्थित है, झारखंड में स्थित है या मध्य प्रदेश में स्थित है या छत्तीसगढ़ में स्थित है? इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन बी है, झारखंड में स्थित है। सिंपली दोस्तों आपको याद है कि नोआ मुंडी लौह अयस्क क्षेत्र स्थित है झारखंड में। तो पंद्रह का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए सोलह प्रश्न है, भारत में हरित क्रांति शुरू हुई थी। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है भारत में हरित क्रांति शुरू हुई थी। अगर आप सभी आंसर जानता है, जानते हैं तो कमेंट जरूर कीजिए। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन बी है, 1960 के दशक में शुरू हुई थी। तो 16 का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए सत्रहवां प्रश्न है, कोलकाता पतन स्थित है। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है कोलकाता पतन स्थित है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन डी है, पश्चिम बंगाल में स्थित है। तो सात का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते हैं, सॉरी सत्रह का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी होगा, ठीक है। अठारह में जो प्रश्न कराए कि निम्नलिखित रोगों में से कौन वायुजन्य नहीं है। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है निम्नलिखित रोगों में से कौन वायुजन्य नहीं है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन सी, इसका करेक्ट आंसर है अतिसार। तो दोस्तों अठारह का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते हैं उन्नीस प्रश्न है, ब्राजील के कॉफी क्षेत्र को कहा जाता है। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है ब्राजील के कॉफी क्षेत्र को क्या कहा जाता है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन ए है, फेजेंडा कहा जाता है। तो उन्नीस का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए बीसवें प्रश्न है, मणिपाल सॉफ्टवेयर तकनीकी पार्क कहाँ अवस्थित है। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है मणिपाल सॉफ्टवेयर तकनीकी पार्क अवस्थित है कहाँ। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन बी है, कर्नाटक में अवस्थित है। तो बीस का राइट आंसर ऑप्शन बी है। सो दोस्तों अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए तो लाइक जरूर कर दे ताकि आपको इसी तरह की वीडियो मिलता रहे। क्यों इसी तरह की वीडियो मिलेगा तो आपको बता दें कि लाइक कीजिएगा तो हम मोटिवेट होंगे और वीडियो बनाने का मन करेगा, ठीक है। तो आप लोग लाइक कर दीजिए, इस वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि और भी स्टूडेंट को हेल्प मिल सके। सो आप लोग चैनल पे नए हो, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह की वीडियो आपको मिलता रहे सबसे पहले। तो अगले प्रश्न यहाँ पे देखते इक्कीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में सर्वाधिक प्रदूषित नदी कौन है। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है निम्नलिखित में सर्वाधिक प्रदूषित नदी कौन है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन डी है, यमुना नदी है जो कि सर्वाधिक प्रदूषित नदी है। तो दोस्तों इक्कीस का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते हैं बाईसवें प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन मानव और पर्यावरण के बीच अन्योन्य क्रिया का सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारक है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन डी है, मानवीय भाईचारा। तो दोस्तों बाईस का राइट आंसर ऑप्शन डी है। आप सभी को बोर्ड परीक्षा में सही से ऑप्शन देख लेना है, उसके बाद ही गोला करना है। यहाँ पे जो तेईसवें प्रश्न कराई कि नियतिवाद संकल्पना में किस घटक को महत्वपूर्ण माना गया है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन बी है, मानवीय घटक को माना गया है। तो तेईस का राइट आंसर ऑप्शन बी है।
अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए चौबीस प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन रोपण फसल नहीं है। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है निम्नलिखित में कौन रोपण फसल नहीं है। नीचे चार ऑप्शन दिया है, सभी ऑप्शन के देखिए उसके बाद ही आंसर कमेंट कीजिएगा। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन बी है, गेहूं क्या है रोपण फसल नहीं है। तो चौबीस का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए पच्चीस प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन प्राथमिक क्रियाकलाप है। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है निम्नलिखित में कौन प्राथमिक क्रियाकलाप है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन ए है खेती। खेती क्या प्राथमिक क्रियाकलाप है। तो पच्चीस का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए छब्बीस प्रश्न है, सुएज नहर जोड़ती है। सुएज नहर जोड़ती है किससे जोड़ती है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन डी है, लाल सागर को भूमध्य सागर से जोड़ती है। तो छब्बीस का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए सत्ताईसवां प्रश्न है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है नेताजी सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन बी है, पश्चिम बंगाल में है। तो सत्ताईस का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए अट्ठाईसवां प्रश्न है, नदी के सहारे बसा गांव किस प्रतिरूप में आएगा। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है नदी के सहारे बसा गांव किस प्रतिरूप में आएगा। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन डी है, रेखीय प्रतिरूप में आएगा। तो अट्ठाईस का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए उनतीस प्रश्न है, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार बिहार का जनसंख्या घनत्व था। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार बिहार का जनसंख्या घनत्व था। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन डी है, ग्यारह सौ छह व्यक्ति पर वर्ग किलोमीटर। तो दोस्तों उनतीस का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए तीसरा प्रश्न है, भारत में पुनः जनगणना पहली बार कब हुई थी। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है भारत में पुनः जनगणना पहली बार कब हुई थी या पुनः जनगणना पहली बार कब हुई थी। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन ए है, अठारह सौ इक्यासी में हुई थी। तो तीस का राइट आंसर ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है। तो दोस्तों आपको बता दें इस क्लास में क्लास ट्वेल्थ geography यानी कि भूगोल के कुल vvi प्रश्न तीस थे। तो तीस में से पहले से कितने प्रश्न याद थे सही से नीचे कमेंट करिए। वीडियो आपको कैसा लगा ये भी नीचे कमेंट करिए। उम्मीद करती है वीडियो आपको अच्छा लगा और पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, साथ ही इस वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि और भी स्टूडेंट अच्छी तरह से तैयारी कर सके। सो आप लोग चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह की वीडियो आपको मिलता रहे सबसे पहले। सो दोस्तों आप लोग ये जरूर कमेंट करें कि आपको कौन से सब्जेक्ट के ऊपर वीडियो चाहिए ताकि उसके ऊपर भी वीडियो आपको मिल सके। तो चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।